तो हेलो माय राइडर फैमिली दोस्तों वैसे तो इंडियन टू व्हीलर मार्केट में बहुत सारी बाइकें लॉन्च होने वाली हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसी कंफर्म बाइक बताने वाला हूं जिनका 100% इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च कंफर्म हो गया है और वह bike Indian two wheeler market में बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाली है। तो आज की इस वीडियो में मैं उन बाइकों के बारे में आपको डिटेल से एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि इस बाइक का जो प्राइस है आपको इंडिया में कितना मिलेगा और उस बाइक में आपको क्या कुछ स्पेसिफिकेशन मिलने वाले हैं, सारा कुछ आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो without any wasting time let get start the video. दोस्तों जो नंबर दो पर अपकमिंग बाइक आने वाली है वो है ऑल न्यू यामाहा की एफ जेड वर्जन फोर, जो कि बहुत ही जल्द इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च होने वाली है, जिसका लॉन्च भी कंफर्म हो गया है। इस बाइक का जो लॉन्च है वो तुम आपको एंड में बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं इस बाइक के लुक्स के बारे में। इस बाइक के जो लुक है वो आपको बहुत ही ज्यादा बेहतरीन देखने के लिए मिलने वाले हैं। इस बाइक में आपको बिल्कुल ऑल न्यू कलर और नए डिजाइन और नए ग्राफिक्स देखने के लिए मिलेंगे, जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। अगर हम इस बाइक के लुक्स के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको कंप्लीटली डिफरेंट लुक देखने के लिए मिलने वाला है। इस बाइक में आपको एफ जेड टू फिफ्टी के सिमिलर ही लुक देखने के लिए मिलेगा। अगर हम इस बाइक की हेडलाइट सेटअप के बारे में बात करें तो इस बाइक के हेडलाइट को कंप्लीटली चेंज करके इस बाइक में आपको एफ जेड टू फिफ्टी वाला ही हेडलाइट प्रोवाइड करवा दिया गया है, जो देखने में बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रहा है। अगर हम इस बाइक के इंडिकेटर के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको हेलोजन बल्ब के इंडिकेटर देखने के लिए मिलेंगे। इसके अलावा अगर हम इस बाइक के रियर टेल लाइट के बारे में बात करें तो रियर टेल लाइट आपको एलईडी में देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छी बात है। लेकिन मुझे इस बाइक की एक बात है जो बहुत ज्यादा बुरी लगी है कि इस बाइक में इंजन को अपग्रेड बिल्कुल भी नहीं किया गया है। यहाँ पे जो सबसे बड़ी इस बाइक में कमी थी वो थी इसकी पावर। इस बाइक में आपको सेगमेंट के हिसाब से काफी कम पावर देखने के लिए मिलती थी, लेकिन यहाँ पे कंपनी ने इस बाइक की पावर को इंक्रीज नहीं किया है, जो कि इस बाइक का जो बहुत बड़ा ड्रॉबैक लगा है। अगर कंपनी इस बाइक की पावर को इंक्रीज कर देती तो यहाँ पे इस बाइक की जो सेल है वो और भी ज्यादा इंक्रीज हो जाती। तो फाइनली अगर हम इस बाइक के launch date और इस बाइक के ऑन रोड प्राइस के बारे में बात करें तो ये bike Indian two wheeler market में आपको एक लाख पच्चीस हजार के एक्स शोरूम प्राइस में अवेलेबल हो जाएगी, जो कि रेगुलर प्राइस से तीन या चार हजार रुपए एक्स्ट्रा आपको देखने के लिए मिल सकती है। अगर हम इस बाइक की launch date के बारे में बात करें तो ये बाइक सौ परसेंट दिवाली तक इंडिया में लॉन्च हो जाएगी। दोस्तों जो नंबर वन पर आने वाली अपकमिंग बाइक है वो है kawasaki W one seventy five R R. ये bike Indian two wheeler market में बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाली है और इस बाइक की भी launch date Indian two wheeler market में कंफर्म हो गई है। launch date तो मैं आपको एंड में बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं इस बाइक के लुक्स के बारे में। अगर हम इस बाइक के लुक्स के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको कंप्लीटली रेट्रो बाइक के लुक देखने के लिए मिल जाएंगे, जो देखने में काफी ज्यादा खूबसूरत लगते हैं। अगर हम इस बाइक के फ्रंट हेडलाइट के बारे में बात करें तो इस बाइक के फ्रंट में आपको हेलोजन हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। अगर हम इस बाइक के इंडिकेटर के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको हेलोजन इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाएंगे और साथ ही साथ इस बाइक में आपको एलईडी टेल लाइट भी देखने के लिए मिल जाएगी, जो इस बाइक के लुक को और भी ज्यादा इनहेंस करती है। अगर हम इस बाइक के ओवरऑल लुक के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको काफी ज्यादा बेहतरीन रेट्रो क्लासिकल लुक देखने के लिए मिलते हैं और साथ ही साथ इस बाइक में आपको बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल सीट देखने के लिए मिलती है, जिसके थ्रू आप लॉन्ग राइड भी बहुत ही आसानी से कर पाएंगे, जिससे आपको बैक पेन जैसी दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलेगी। दोस्तों अगर हम इस बाइक के फीचर्स के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको काफी एडवांस फीचर देखने के लिए मिल जाएंगे। इस बाइक में आपको डुअल चैनल एबीएस भी देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी अच्छी बात है। अगर हम इस बाइक के फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको 13.5 लीटर का फ्यूल टैंक देखने के लिए मिल जाएगा। अगर हम इस बाइक के ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में बात करें तो इस बाइक के फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। अगर हम रियर ब्रेक की बात करें तो रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने के लिए मिल जाएगा। अगर हम इस बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो इस बाइक में आपको 177 सीसी का single cylinder four stroke four valve engine देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि 13 एचपी की मैक्सिमम पावर को प्रोड्यूस करता है और 13.2 न्यूटन मीटर के टॉर्क को जनरेट करता है। इसके अलावा इस बाइक में आपको five speed manual transmission gearbox setup भी देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छी बात है। अगर हम इस बाइक के मीटर कंसोल की बात करें तो इस बाइक में आपको राउंड शेप का एनालॉग मीटर कंसोल देखने के लिए मिल जाएगा, जो देखने में काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है। तो फाइनली अगर हम इस बाइक की launch date और इस बाइक के ऑन रोड प्राइस के बारे में बात करें तो ये bike Indian two wheeler market में एक लाख पच्चीस हजार के एक्स शोरूम प्राइस में इंडिया में अवेलेबल हो जाएगी। अगर हम इस बाइक की launch date के बारे में बात करें तो ये बाइक 25 सितंबर को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च होने वाली है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आज की ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो इस वीडियो के लिए लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर चैनल पे वीडियो के थ्रू फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल सके। अगर आप हमारे चैनल को फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हो तो आप हमें सुपर थैंक्स भी सेंड कर सकते हो। तो मिलते हैं एक और ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन बाय।